सीन स्टार्ट होता है ऑस्ट्रेलिया से, जहां एक भयंकर लड़ाई चल रही थी। फिलहाल ही आइस ड्रैगन अपने आप को एक पागल साइको साइडक से बचाई थी, पर बचते बचाते भी अपनी आधी बॉडी को वो जला दी थी। वहीं थोड़ी दूर में ही विंड वुल्फ से एक सेबरटूथ जैसा वेयरवुल्फ लड़ रहा था और उनको वो बहुत घायल भी कर चुका था। वो सारे विंड वुल्फ्स को मारने ही वाला था, पर अचानक उन सबको रेस्क्यू करने के लिए वहाँ गोल्डन आंट आ जाता है और उस वेयरवुल्फ के अटैक को ब्लॉक करने लगता है। अपने एक्सोस्केलेटल पंजों से उसे दूर खदेड़ने लगता है। वो वेयरवुल्फ कोई छोटा मोटा एनिमी नहीं था, उससे तो जोरदार स्पिरिचुअल एनर्जी निकल रहा था, मतलब वो इतनी आसानी से मरने नहीं वाला था। इसीलिए गोल्डन आंट तुरंत अपने आप को बूस्ट करता है, अपने आप को ट्रिपल एम्पलीफाई करने लगता है और वेयरवुल्फ पे झपटने लगता है। ट्रिपल फिस्ट, क्वाड फिस्ट और पेंटा फिस्ट मूव से वो वेयरवुल्फ पे वार पे वार करने लगता है, उसे पंचेस पे पंचेस मारने लगता है, उसके तन बदन को चीरने लगता है, फाड़ने लगता है। वैसे इन अटैक से वेयरवुल्फ बहुत घायल हो गया था, पर वो अभी तक हार नहीं माना था। गोल्डन आंट को देख के वेयरवुल्फ भी अपने आप को बूस्ट करता है। बाउंडलेस फिजिक्स से वो अपने आप को कई गुना स्ट्रॉन्गर बनाने लगता है। अब गोल्डन आंट और वेयरवुल्फ जैसे ही टकराते हैं, उनकी बैटल के इम्पैक्ट से चारों तरफ धुआं धुआं हो जाता है। धरती के टुकड़े इधर उधर उड़ने लगते हैं और वेयरवुल्फ इम्पैक्ट सह ना पाके खून की उल्टी करने लगता है। पर वेयरवुल्फ के पास अब भी कुछ मूव्स बाकी थे और उनमें से एक था बर्सर्क मोड, जो कि तुरंत वेयरवुल्फ एक्टिवेट कर दिया था और उसकी वजह से वेयरवुल्फ अब गोल्डन आंट से बेरहमी से लड़ने वाला था। वहीं पे मिस्टी माउंटेन का पैंडा भी था, जो कि क्रिम्सन लोटस सोलर फ्लेयर को एक्टिवेट किया था और वो ऑस्ट्रेलिया से लड़ रहा था, जो कि उसका पुराना दुश्मन था। पैंडा तो अपने क्रिम्सन फ्लेयर से ऑस्ट्रेलिया की टेंटिकल्स को जलाने लगा था, अपना बदला वो छोड़ने नहीं वाला था। बैटलफील्ड में और भी कई सारे बीस्ट थे और उन सबसे बुल डीमन लड़ रहा था। अपने ग्रेविटेशनल फील्ड से, अपने पावरफुल एक्स से वो सारे बीस्ट को अपने पैरों तले झुका रहा था। वैसे बैटलफील्ड में फॉल्कन्स भी थे और मिस्टी माउंटेन की ये पेरेग्रीन फॉल्कन मार्क फाइव की स्पीड में उड़ रहे थे और अपने सामने आने वाले हर एक बीस्ट के आर पार जा रहे थे, उनको दो पलों में खत्म कर रहे थे। अगर पेरेग्रीन फॉल्कन इतना अटैक कर रहे हैं तो मिस्टी माउंटेन के वल्चर्स कैसे पीछे रहते? उनके तो विंग्स में ही आग जल रहा था और उनका हर एक फेदर मीटोराइट शावर कर रहा था, दुश्मन पे आग बरसा रहा था। आग उगलते उगलते वहाँ टायरानोसोरस रेक्स भी आ गया था और सबको वो आग में झुलसा रहा था, उनको फ्राई कर रहा था। किंगजाओ और गोरिल्लास की आर्मी भी पीछे नहीं थी, वो भी ऑस्ट्रेलिया की बीस्ट पे कहर बरसा रही थी। पर सबसे ज्यादा डैमेज तो वहाँ मेडुसा दे रही थी, जो कि एक नजर में ही अपने दुश्मनों को पत्थर का बना रही थी और उन पत्थरों को क्यानकिन तुरंत तोड़ दे रही थी। पर ऑस्ट्रेलिया की बीस्ट तो लगातार आए जा रहे थे, उनके नंबर तो कम होने का नाम नहीं ले रहे थे। अगर सब कुछ ऐसा ही चलता रहा तो मिस्टी माउंटेन एग्जॉस्ट हो सकता था, टाइम से पहले ही हार सकता था और ये होने नहीं दिया जा सकता था। वुली मेमोथ और व्हाइट टाइगर क्राउड को कंट्रोल करने की पूरी कोशिश कर रहे थे और अब तो इस लड़ाई में काइमेरास भी शामिल हो चुके थे। ये काइमेरास वही काइमेरास थे जो कि दूर बैठ के गोलेम्स की लड़ाई को देख रहे थे। पर अब तो वो मिस्टी माउंटेन में शामिल हो गए हैं और मिस्टी माउंटेन की ओर से ही लड़ रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया की बीस्ट को मार के वो मजे ले रहे हैं। बैटल में तो नाइनटेल फॉक्स और कैंगरू बीस्ट भी थे और एक दूसरे को वो धमकाने की, टॉन्ट करने की वो कोई कमी नहीं छोड़ रहे थे। तुम लोग मरने वाले हो, तुम्हें पता भी है तुम लोगों की संख्या में और हमारी संख्या में कितना फर्क है। जल्द ही मिस्टी माउंटेन हमारे कदमों के नीचे होगा और शुरुआत मैं तुमसे ही करूंगा। बोल के जहाँ कैंगरू बीस्ट नाइनटेल फॉक्स को धमका रहा था, उसे डराने की कोशिश कर रहा था, वही नाइनटेल फॉक्स तो मुस्कुरा रही थी। तुम्हें किसने कहा कि हम बस इतने ही हैं? बोल के जैसे ही नाइनटेल फॉक्स अपना सेंटेंस कंप्लीट करती है, ऑस्ट्रेलिया में जोरदार मिसाइल्स की बौछार होने लगती है, जिसके चपेट में ऑस्ट्रेलिया के कई सारे बीस्ट आ जाते हैं। मैंने कहा था ना कि हम अकेले नहीं हैं, तुम लोगों के दुश्मन तो बहुत सारे हैं जो तुम लोगों को हराने के लिए, तुम्हें मारने के लिए यहाँ आ गए हैं। वैसे नाइनटेल फॉक्स सही ही बोल रही थी, क्योंकि अब ऑस्ट्रेलिया में हुआशा किंगडम पहुंच चुका था और ये सब मिसाइल्स उन्हीं का ही अटैक था। निशाना तांगो, ऑस्ट्रेलिया के बीच पे निशाना तांगो, सारे मिसाइल्स रेडी करो। बोल के जैसे ही शिप के क्रू, शिप के कैप्टन आपस में बातचीत कर रहे थे, अपने एनिमी पे एम कर रहे थे, तभी अचानक समंदर के अंदर से गर्जन आने लगती है और सी बीस्ट चारों तरफ से हुआशिया किंगडम को घेर लेते हैं, हुआशिया किंगडम के शिप को घेर लेते हैं और देखते ही देखते हुआशिया किंगडम को और टेन नेशन अलायंस को अलग कर देते हैं। ये बात इंसान भी अच्छी तरीके से समझ चुके थे कि सी बीस्ट उन पे divide and rule policy use कर रहे हैं, इसीलिए तो सी बीस्ट का सामना करने के लिए वो बम्बार्डिंग शुरू कर देते हैं, गोलियों और मिसाइल्स की बौछार करने लगते हैं। कई सारे सी बीस्ट वहां मारे जाते हैं और ये देख ऑक्टोपस किंग इंसानों का सामना करने के लिए सबके सामने आता है और अपने एनर्जी ब्लास्ट से यूए किंगडम के रेडार को ही तबाह कर देता है। देखते ही देखते शिप्स पे सी बीस्ट चढ़ने लगते हैं, अपना इन्वेजन शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से शिप्स का कम्युनिकेशन डिवाइस खराब हो जाता है और बद को बदतर करने के लिए वहाँ क्राब किंग आ जाता है, जो बड़े बड़े टैंक्स को तबाह करने लगता है, ह्यूमन बटालियन पे कहर बरसाने लगता है। पर उन शिप में कोई ऐसा भी था जो क्राब किंग का ही इंतजार कर रहा था, जिसे क्राब किंग से उधार चुकता करना था, और वो था अफ्रीका का एक ट्राइबल किंग। अफ्रीका पे जब सी किंग्स ने हमला किया था, तब यही क्राब किंग ने अफ्रीका के कई लोगों को मार दिया था और जब ट्राइबल किंग उसके साथ लड़ा तब क्राब किंग वहां से भाग गया। मुझे पता था कि तुम यहाँ जरूर आओगे, पिछली बार तुम वहाँ से भाग आए थे, पर इस बार तुम मेरे चंगुल से बच नहीं पाओगे। बोल के ट्राइबल किंग अपने एंसेस्टर्स को समन करता है और अपने गार्डियन डीटी के साथ मिलके वो क्राब किंग के साथ लड़ने के लिए फुल्ली प्रिपेयर हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ ऑक्टोपस किंग के साथ लड़ने के लिए अब मैग्नेटो आ चुका था, जो अपने मैग्नेटिक पावर से बड़े बड़े मिसाइल्स को ऑक्टोपस किंग पे फेंक रहा था। इंसान चाहे कमजोर हो, इनसिग्निफिकेंट हो, पर हमें नीचा देखने की जरूरत मत करना, क्योंकि हम मरते दम तक लड़ेंगे और हो सके तो तुम्हें हेल में ले जाएंगे। बोल के सिर्फ मैग्नेटो ही नहीं बल्कि दूसरे सुपर ह्यूमंस भी एक्टिव हो चुके थे और सारे सी बीस्ट पे अपना कहर बरसाने लगे थे। उन्हीं शिप्स में बिशप भी था, जो अपने होली मैजिक से होली स्वोर्ड्स को समन करने लगा था और सारे सी बीस्ट को पर्ज करने लगा था।
भगवान के नाम पे तुम सारे शैतान यहीं पे खत्म हो जाओगे बोल के तो वो अपना वेंजेंस मैजिक भी एक्टिवेट कर दिया था। देखते ही देखते वहाँ आयरन नाइट्स भी आ जाते हैं और सी किंग्स की ओर झपटने लगते हैं। दूसरी ओर जियो और डार्कनेस अब भी लड़ रहे थे, कभी-कभी फिजिकली तो कभी-कभी ओरली वो लड़ रहे थे। सेवन सी किंग्स ने इंसानों के साथ लड़ना शुरू कर दिया है। देखो तुम्हारे सबऑर्डिनेट्स फिर से अकेले हो गए हैं। क्या इंसान मेरे सी किंग्स को मार पाएंगे? अगर नहीं तो वो भला तुम्हारे सबऑर्डिनेट्स को कैसे हेल्प कर पाएंगे? बोल के डार्कनेस जियो को अब टॉन्ट करने लगा था, उकसाने लगा था। पर क्या जियो डार्कनेस के उकसाने से आवेश में आके भड़क जाएगा या वो समझदारी से काम करेगा? यूं तो दोनों के दोनों ही अपने कई सारे पावर्स को अभी तक यूज नहीं किए थे, पर जब करेंगे तबाही और बर्बादी जरूर आएगा।